Welcome to edujosh. Edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में हम लोग मानव शरीर के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखेंगे जो एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत महत्वपूर्ण है। इसमें से कई सारे क्वेश्चन ऐसे हैं जो आप लोगों में से कई लोग नहीं जानते होंगे, तो इस वीडियो को जरूर देखिए। 20 ऐसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे जो आपके आने वाले एग्जाम के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण होगा। ठीक है, बिल्कुल यूनिक टाइप के क्वेश्चन है, तो इस वीडियो को जरूर देखें। पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए। आप इसका पीडीएफ फाइल हमारे एंड्रॉयड ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं। एंड्रॉयड ऐप जो है वो गूगल प्ले स्टोर पर अवेलेबल है और नीचे डिस्क्रिप्शन में हमने लिंक भी दे दिया है, वहाँ से आप इसे डायरेक्ट जो है वो डाउनलोड करके इंस्टॉल कर सकते हैं। जो लोग चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन को प्रेस करके उसे एक्टिवेट कर लें ताकि आने वाली जितनी भी वीडियो है उन सभी वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। तो चलिए, सबसे पहला जो प्रश्न आपका आज के लिए है, इस बायोलॉजी के इस टॉपिक से, मानव शरीर से संबंधित ये सारे क्वेश्चंस हैं। कौन से हार्मोन का इस्तेमाल कार्डियक अरेस्ट जैसी हृदय की समस्या के इलाज के लिए किया जाता है? दवा के रूप में उसका इस्तेमाल किया जाता है। ऐसा कौन सा हार्मोन है जिसका इस्तेमाल कार्डियक अरेस्ट जैसी हृदय की समस्या के इलाज के लिए दवा के रूप में इस्तेमाल किया जाता है? उस हार्मोन का नाम आपको बताना है। ठीक है, तो देखिए इस हार्मोन का नाम है एपीनेफ्रिन हार्मोन। ठीक है, एपीनेफ्रिन हार्मोन को ही एड्रेनलिन हार्मोन भी कहते हैं। ठीक है, एड्रेनलिन हार्मोन भी उसी को कहा जाता है जो एपीनेफ्रिन है, और इसका इस्तेमाल कार्डियक अरेस्ट के टाइम पर डॉक्टर इसका इस्तेमाल जो है वो इस हार्मोन का इस्तेमाल दवा के रूप में करते हैं। कार्डियक अरेस्ट क्या है? देखिए ये एक हार्ट अटैक जैसी, जो अगर आप सोच रहे हैं कि हार्ट अटैक को कार्डियक, कार्डियक अरेस्ट कहते हैं तो ये गलत है। हार्ट अटैक डिफरेंट चीज़ है, कार्डियक अरेस्ट डिफरेंट चीज़ है। ठीक है, इसमें क्या होता है, ब्लड जो है वो हार्ट जो हमारा है वो ब्लड को फ्लो करना, पंप करना बंद कर देता है। ठीक है, एक तरह का फेल्योर ही है, लेकिन ये हार्ट अटैक नहीं है। तो इस बीमारी को उस वक्त के लिए अगर समय रहते डॉक्टर ने इस एपिनेफ्रिन का इस्तेमाल कर लिया तो फिर चांसेस बहुत ज़्यादा रहते हैं कि वो व्यक्ति बचा जा सकता है, बचाया जा सकता है कार्डियक अरेस्ट से। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन देखिए, फाइट एंड फ्लाई यानी मारो और भागो के नाम से किस हार्मोन को जाना जाता है? ठीक है, पहला क्वेश्चन हो गया। अब दूसरे क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। फाइट एंड फ्लाई, मारो और भागो के नाम से किस हार्मोन को जाना जाता है? बहुत ही इंपॉर्टेंट, बहुत ही महत्वपूर्ण और बहुत ही यूनिक क्वेश्चन है। ठीक है, तो इसका आंसर क्या होगा? इस क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा एड्रीनलिन। ठीक है, एड्रीनलिन हार्मोन जो है फाइट एंड फ्लाई हार्मोन के नाम से जाना जाता है, मारो और भागो के नाम से। नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग देखेंगे एपीनेफ्रिन हार्मोन कौन सी ग्रंथि स्रावित करती है? यानी ये जो एड्रेनलिन जो हमने एपीनेफ्रिन कहा, तो इससे सवाल पूछा जा सकता है एपीनेफ्रिन हार्मोन कौन सी ग्रंथि स्रावित करती है, रिलीज कौन सी ग्रंथि करता है, यानी कौन सा ग्लैंड जो है वो इस हार्मोन को रिलीज करता है। आपसे सवाल पूछा जा सकता है और बिल्कुल एड्रेनलिन ना दे करके एपीनेफ्रिन देगा, तो इसका आंसर क्या होगा? इसका आंसर होगा एड्रीनल ग्रंथि, एड्रीनल ग्लैंड जिसको कहते हैं। तो आंसर हो जाएगा क्वेश्चन नंबर तीन का क्या आंसर होगा? एड्रीनल ग्लैंड, ठीक है, याद रखिएगा, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, अगला क्वेश्चन है आपातकालीन ग्रंथि किसे कहा जाता है? इमरजेंसी ग्लैंड जिसको कहेंगे, इमरजेंसी ग्लैंड किसको कहते हैं? ठीक है, इमरजेंसी ग्लैंड किसको कहा जाता है? आपातकालीन, आपातकालीन ग्रंथि किसको कहेंगे? तो इस क्वेश्चन का आंसर आप सभी बताइए। इस क्वेश्चन का आंसर होगा एड्रीनल ग्रंथि, ठीक है। सेम चीज है, यही सारी चीजें अभी तक हम चार क्वेश्चन जो देखा हमने वो एपिनेफ्रिन, एड्रीनलिन या एड्रीनल ग्लैंड के बारे में ही देखा है। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में अनुवांशिक सूचना का स्थानांतरण किसके द्वारा पूरा किया जाता है? एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में अनुवांशिक सूचना, जो जेनेटिक इंफॉर्मेशन होती है उसकी सूचना, जो उस इंफॉर्मेशन का स्थानांतरण जो होता है वो एक पीढ़ी से दूसरे पीढ़ी में किसके द्वारा पूरा किया जाता है? तो आंसर यहाँ पर हो जाएगा डीएनए के द्वारा, ठीक है, डीएनए के द्वारा। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है ये आप कमेंट करके जरूर बताइए, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। डीएनए का फुल फॉर्म क्या होता है। नेक्स्ट यहाँ पर हम लोग क्वेश्चन देखेंगे। अगला प्रश्न यहाँ पर है, किसी का ब्लड ग्रुप अगर ए हो तो उसका एंटीजन कौन सा होगा? अगर किसी व्यक्ति का ब्लड ग्रुप ए है तो उसका एंटीजन क्या होगा? देखिए शरीर में दो चीज होता है, एक होता है एंटीजन, एक होता है एंटीबॉडी, ठीक है। एंटीबॉडी जो है वो ठीक बिल्कुल ऑपोजिट होता है ब्लड ग्रुप का, और एंटीजन जो है वो बिल्कुल सेम होता है। तो आपको याद रखना है कि अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए है तो उसका एंटीजन भी है वो ए ही होगा, ये आपको याद रखना है। किसी का ब्लड ग्रुप अगर बी है तो उसका एंटीजन भी बी होगा, अगर किसी का ब्लड ग्रुप ए बी है तो उसका एंटीजन भी ए बी होगा। अब ओ की बात करें, ओ ब्लड ग्रुप जो है इसका एंटीजन क्या होगा? इसमें कोई एंटीजन नहीं होता, याद रखिएगा इस चीज को, इसमें कोई एंटीजन नहीं होता है, ठीक है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा इस क्वेश्चन का? किसी का ब्लड ग्रुप अगर ए हो तो उसका एंटीजन होगा ए। अब अगला क्वेश्चन यहाँ पर है, मांसपेशी में कौन सा प्रोटीन पाया जाता है? जो मसल्स होती है उसमें कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, ये क्वेश्चन पूछा गया है, तो इसका आंसर आपको बताना है। मसल्स के अंदर कौन सा प्रोटीन पाया जाता है, तो इसका आंसर हो जाएगा मायोसिन। मायोसिन एक प्रोटीन है जो कि मांसपेशियों के अंदर पाया जाता है। इसके बाद क्वेश्चन है, ल्यूकोसाइट को किस नाम से जाना जाता है? ल्यूकोसाइट बहुत ही इंपॉर्टेंट है। ल्यूकोसाइट को किस नाम से जाना जाता है? ल्यूकोसाइट को हम लोग डब्ल्यूबीसी कहते हैं, ठीक है। डब्ल्यूबीसी ही इसका दूसरा नाम है। डब्ल्यूबीसी को ही हम लोग ल्यूकोसाइट के नाम से भी जानते हैं। तो ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग देखते हैं, कौन सी डब्ल्यूबीसी है जो हमारे शरीर में ब्लड क्लॉट नहीं बनने देती है, ठीक है। आंसर क्या होगा इसका? बेसोफिल। बेसोफिल एक प्रकार का डब्ल्यूबीसी है, ठीक है, यानी कि एक प्रकार का ल्यूकोसाइट है जो हमारे शरीर में ब्लड क्लॉट को नहीं बनने देता है। ब्लड क्लॉट बनना भी जरूरी है और ज़्यादा ब्लड क्लॉट बनना भी शरीर के लिए नुकसान है, ठीक है। ब्लड क्लॉट जो देखिए वो रक्त का थक्का बनना कब जरूरी होता है? जब किसी व्यक्ति को चोट आ जाए, कोई जख्म से खून निकलना शुरू हो जाए, तो उस खून का रुकना भी बहुत ज़रूरी है। तो खून जब रुकेगा तो उसको ब्लड क्लॉटिंग के हेल्प से ही वो रुकेगा, और ब्लड क्लॉटिंग में विटामिन जो है वो के बहुत हेल्प करता है, और प्लेटलेट की बात करें तो प्लेटलेट भी बहुत हेल्प करता है रक्त का थक्का जमने में। लेकिन अगर यही ब्लड क्लॉट बहुत ज़्यादा बनने लग जाए तो शरीर में नुकसान हो जाएगा, और वो नुकसान इतना ज़्यादा होगा कि फ्यूचर में कैंसर जैसी बीमारी भी हो सकती है, ठीक है। तो इसीलिए ये जो हेल्प करता है बेसोफिल, नॉर्मली हमारे शरीर में ब्लड क्लॉट को ये नहीं बनने देता है, लेकिन इमरजेंसी सिचुएशन में जब हमारे शरीर को ज़रूरत होती है तो वहाँ पर विटामिन के या प्लेटलेट जो है वो हेल्प करता है रक्त का खून जमने के लिए, थक्का बनने के लिए, ठीक है। अगला यहाँ तो इस क्वेश्चन का आंसर याद रखिएगा, बेसोफिल डब्ल्यूबीसी है जो कि शरीर में ब्लड क्लॉट नहीं बनने देता है। नेक्स्ट यहाँ पर है, रक्त का कौन सा घटक ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का वहन करता है, ठीक है। रक्त का कौन सा घटक है जो ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का जो है वो वहन करता है, यानी उसका ट्रांसपोर्टेशन करता है, उसको ले जाता है, तो ये आपको बताना है। यहाँ पर इस क्वेश्चन का आंसर क्या हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा आरबीसी, ठीक है। आरबीसी ही जो है वो ऑक्सीजन भी ले जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड भी, ठीक है। तो ये आपको याद रखना होगा कि रक्त में ऐसा कौन सा घटक होता है, आरबीसी होता है वो, जो कि ऑक्सीजन और कार्बन डाइऑक्साइड का वहन करता है, उसका ट्रांसपोर्टेशन करता है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, क्या होगा यदि किसी व्यक्ति को गलत खून चढ़ा दिया जाए। गलत खून कहने का मतलब यहाँ पर है कि किसी का ब्लड ग्रुप अगर ए है और उसको बी का खून चढ़ा दिया गया, यानी मैच करते हुए ग्रुप से अगर उसका ब्लड नहीं चढ़ाया गया, ठीक है, तो इस केस में क्या होगा। तो यहाँ पर जो है देखिए इस क्वेश्चन को बहुत ही ध्यान से आपको समझना है कि अगर किसी व्यक्ति को कोई गलत खून चढ़ा दिया जाता है, आए दिन आपने हॉस्पिटल में देखा होगा कई बार ऐसा होता है, गलतियाँ होती है, जो कि ब्लड बैंक की कुछ गलतियाँ हो सकती हैं या फिर जो डॉक्टर इस्तेमाल करते हैं, जो खून चढ़ा रहा होता है, उसकी गलती के कारण भी ऐसा हो सकता है और पॉसिबल है, ये हो जाता है कई बार। तो यहाँ पर क्या होगा ये आपको समझना है। उस व्यक्ति का क्या होगा, जो धमनियाँ हैं उसकी सिकुड़ जाएंगी। धमनियाँ सिकुड़ने के बाद क्या-क्या चीज़ें हो सकती हैं वो आपको समझना है। देखिए धमनियों को कहते हैं हम लोग आर्टरीज, ठीक है, आर्टरीज कहते हैं। और जब ये सिकुड़ जाएगी, जैसे मान लीजिए कि अगर ये धमनियाँ का साइज ये है और ये सिकुड़ करके बिल्कुल पतली सी हो गई, ठीक है, अब ये इससे भी पतली हो सकती है। मैं आपको एक एग्जांपल के तौर पर जैसे ऐसे दिखा रहा हूँ कि मान लीजिए पतली हो गई, तो हर एक धमनियों के अंदर क्या है, जैसे ब्लड है तो ऑक्सीजन अंदर है। अब जब ये सिकुड़ जाएगी तो इसके अंदर ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी। अब जब ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी, हर एक धमनियां सिकुड़ जाएगी, ऑक्सीजन की कमी हो जाएगी और ऑक्सीजन शरीर में कम होगा तो क्या होगा, फिर उस व्यक्ति की डेथ हो सकती है, मृत्यु हो सकती है। तो ये आपको समझना है। तो नॉर्मल जो फर्स्ट केस ये है इसका कि अगर कोई गलत खून चढ़ा दिया जाए तो उस व्यक्ति की धमनियां सिकुड़ जाएगी। तो अगर समय रहते उसको बिल्कुल बचाने का प्रयास अगर नहीं किया गया तो ऑक्सीजन की कमी के कारण उस व्यक्ति की डेथ हो सकती है। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर देखिए, अगला जो प्रश्न है, सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि कौन सी होती है? तो सबसे बड़ी जो अंतःस्रावी ग्रंथि है उसका आपको नाम बताना है। तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर हो जाएगा थायराइड ग्रंथि, जो कि सबसे बड़ी अंतःस्रावी ग्रंथि होती है। इसके बाद यहाँ पर देखिए अगला प्रश्न है, मास्टर ग्रंथि किसे कहा जाता है? मास्टर ग्लैंड या मास्टर ग्रंथि जो है वो किसको कहते हैं? तो मास्टर ग्लैंड कहा किसको जाता है? तो इसका नाम है पिट्यूटरी ग्लैंड, जिसको पीयूष ग्रंथि कहते हैं। पिट्यूटरी ग्लैंड या फिर पीयूष ग्रंथि को ही मास्टर ग्रंथि कहा जाता है। अच्छा, एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन देखिए, मानव शरीर की तीसरी आंख किस ग्रंथि को कहा जाता है? Third eye of human body, ठीक है, third eye of human body जो है वो किसको कहते हैं? Third eye of human body ये किसको कहा जाता है, किस ग्रंथि को कहा जाता है? ये क्वेश्चन पूछा गया, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। किस ग्लैंड को ह्यूमन आईज, ह्यूमन का जो है वो थर्ड आईज कहा जाता है? तो आंसर होगा पीनियल ग्लैंड। आपने नाम सुना होगा, पीनियल ग्लैंड जो है ये तीसरी आंख कहलाती है, मानव शरीर के तीसरी आंख इस ग्रंथि को कहा जाता है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जीरोप्थेल्मिया रोग किस विटामिन की कमी से होता है? यहाँ पर मैंने कुछ ऐसे ऐसे नाम लिए हैं जो हो सकता है कि कई लोगों ने पहली बार भी सुना हो, लेकिन सवाल पूछने का तरीका अब SSC, Railway या कोई भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम है, वो जो सवाल अब पूछ रहा है वो उसका तरीका बदल गया है। क्वेश्चन वही है लेकिन पूछने का तरीका चेंज हो चुका है, पैटर्न चेंज हो चुका है, जिसकी वजह से कंफ्यूजन होगा और ऐसा लगेगा कि ये क्वेश्चन हमने कभी पढ़ा ही नहीं था। जीरोप्थेल्मिया रोग किस विटामिन की कमी से होता है? तो ये बहुत लोगों का आंसर इसमें नहीं पता होगा, लेकिन इसको अगर मैं पूछ दूं कि रतौंधी रोग किस विटामिन की कमी से होता है तो आप लोगों में से सबका आंसर आ जाएगा विटामिन ए की कमी से होता है, ठीक है। तो आंसर इसका भी यही है, विटामिन ए।
जीरोप्थेल्मिया रोग को ही हम लोग किस नाम से जानते हैं? रतौंधी के नाम से जानते हैं, ठीक है। रतौंधी रोग को ही कहा जाता है जीरोप्थेल्मिया रोग, तो ये इसका अल्टरनेट नाम है जो आपको याद रखना है। विटामिन ए इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है, महिलाओं में ऑस्टोमलेशिया रोग किस विटामिन की कमी के कारण होता है? महिलाओं के अंदर होता है ऑस्टोमलेशिया। ऑस्टोमलेशिया जो है वो किस विटामिन की कमी से होगा? विटामिन डी की कमी से होगा, ठीक है, आंसर होगा विटामिन डी, ठीक है। इसके बाद देखिए, मूत्र त्याग का नियंत्रण कौन करता है? मूत्र त्याग क्या है? एक अनैच्छिक क्रिया है, इस पर हमारा नियंत्रण नहीं है, ठीक है, ठीक है। ये कब लगेगा, किसको कब इच्छा होगी, ये पता नहीं है। इसी तरह से छींकना, ठीक है, छींकना जो है वो भी हमारे बस में नहीं है, छींक कब आ जाएगी ये किसी को पता नहीं, ठीक। उसी तरह से श्वास लेना यानी सांस जो हम लोग लेते हैं वो, हृदय की धड़कन, ये ये सब जो है हम लोग के कंट्रोल में नहीं है। तो इस सब का नियंत्रण कौन करता है? ये यहाँ पर सिर्फ एक एग्जाम्पल मूत्र त्याग है, जबकि हमने आपको यहाँ पर सब कुछ बताया, सांस लेना, हृदय की धड़कन, छींकना, तो ये खांसी करना, ठीक है, ये सब जो है अनियंत्रित है, ये हम लोगों के नियंत्रण में नहीं है। तो इन सब का नियंत्रण कौन करता है? मेडुला ऑब्लागाटा, ये मस्तिष्क का एक भाग है, याद रखिएगा, मेडुला ऑब्लागाटा बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, तो इसको याद रखिएगा। ये अनैच्छिक क्रिया को नियंत्रित करता है। समझने से आप कई सारे क्वेश्चन का आंसर दे सकते हैं। अब यहाँ पर रट लेंगे तो सिर्फ मूत्र त्याग का ही आंसर दे पाते, लेकिन अगर आप इसको याद रखें कि जो क्रिया हमारे शरीर का जिस पर हम हम नियंत्रण नहीं कर पाते, जैसे दिल की धड़कन है, सांस लेना है, छींकना है, खांसी हो जाती है अचानक, इस पर हम नियंत्रण नहीं कर सकते, तो इस वजह से इसका जो नियंत्रण है वो कौन करता है? मेडुला ऑब्लागाटा। तो आपको ये क्वेश्चन आसानी से याद हो जाएगा। अगला क्वेश्चन यहाँ पर हम लोग देखते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन है, हृदय की धड़कन से उत्पन्न ध्वनि की आवृत्ति जो है वो कितनी होती है? हृदय की जो धड़कन होती है वो उससे उत्पन्न जो ध्वनि होगी उसकी आवृत्ति कितनी होती है? हर एक व्यक्ति, क्योंकि जो हृदय की धड़कन है हम वो सुन नहीं पाते, हम अपने हृदय की धड़कन खुद सुन पाते हैं, नहीं सुन पाते। जब तक कि कोई व्यक्ति किसी दूसरे की छाती के पास कान लगाकर बहुत गौर से नहीं सुने तो उसे वो धक धक की आवाज़ जो है वो नहीं सुनाई देगी। तो इसीलिए क्यों नहीं सुनाई देती है? क्योंकि इसकी आवृत्ति जो है वो 20 हर्ट्ज से कम होती है। तो 20 हर्ट्ज से जब कम होगी तो वो हम नहीं सुन पाते हैं, वैसी ध्वनि को मानव नहीं सुन पाता। इसीलिए आपको याद रखना है, हृदय की धड़कन से उत्पन्न ध्वनि की आवृत्ति 20 हर्ट्ज से कम होती है। इसके बाद है, किसी व्यक्ति को रेबीज यानी अगर रेबीज रोग हो जाए तो उसे किस चीज़ से डर लगता है? देखिए यहाँ पर अगर मैं हाइड्रोफोबिया नहीं लिखता तो भी आपको ये परेशानी होती है इस क्वेश्चन का आंसर देने में। लेकिन हाइड्रोफोबिया लिख देने से बहुत लोगों का आंसर जो है वो आंसर देना आसान हो गया है। देखिए, किसी व्यक्ति को अगर रेबीज, इसी रोग का दूसरा नाम है हाइड्रोफोबिया, तो अगर रेबीज रोग हो जाता है, रेबीज रोग होता है किससे है? किसी जानवर के काटने से ही होता है। ऐसा नहीं है कि सिर्फ कुत्ते के काटने से हो, ठीक है। कई बार ये चमगादड़ के काटने से भी हो सकता है, बिल्ली के काटने से भी हो सकता है, ठीक है। तो रेबीज रोग जो है वो हाइड्रोफोबिया रोग होता है और इसी के लिए यहाँ पे इसका नाम क्या है, हाइड्रोफोबिया। तो हाइड्रो से आपको पता चल जाएगा कि किस चीज़ से डर लगता है, पानी से डर लगने लगता है उस व्यक्ति को जिसको रेबीज होता है, ठीक है। देखिए, बंदर के काटने से भी हो सकता है, उसके बाद यहाँ पर कुत्ते के काटने से तो होता ही है, बिल्ली के बारे में भी आपने सुना होगा। तो ये तीन चीज़ तो आप याद रखिए, इनसे जो है रेबीज होने की संभावना ज़्यादा होती है, ठीक है, रेबीज। और इसके बाद यहाँ पर हैजा रोग, अगला प्रश्न जो है वो हैजा रोग से कौन सी आंत प्रभावित होती है? जो हैजा रोग होता है उससे शरीर की कौन सी आंत प्रभावित होती है? तो इंटेस्टाइन के बारे में आपसे पूछा गया है कौन सा इंटेस्टाइन जो है वो प्रभावित होता है, तो बड़ी आंत प्रभावित होती है, ठीक है, बड़ी आंत प्रभावित होती है हैजा रोग से, ये आपको याद रखना है। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो जिसमें हमने मानव शरीर से संबंधित कुछ महत्वपूर्ण 20 प्रश्न देखे। अगर वीडियो पसंद आई हो तो इसे लाइक ज़रूर कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा और इसका पीडीएफ जो है आप हमारे एंड्रॉयड ऐप से डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you so much, आप सभी लोग का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।